लाभ एवं हानि, PROFIT & LOSS। हिंदी वाले भाई लिखेंगे अपनी कॉपी में लाभ एवं हानि। अगर हम इस चैप्टर की बात करें तो परसेंटेज रेशियो के बाद ये तीसरा टॉपिक है। अगर मैं बात कहूं पूरे अर्थमेटिक मैथ में, पूरे अंक गणित में सबसे ज्यादा जो पूछे जाने वाला टॉपिक है वो प्रॉफिट लॉस है। मतलब पूरे अर्थमेटिक मैथ का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है, सबसे इंपॉर्टेंट। पेपर में सबसे ज्यादा सवाल इसी से पूछे जाते हैं। अब जैसे मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, क्योंकि ये टॉपिक बहुत बड़ा नहीं है, छोटा है, लेकिन इस पे सवाल सबसे ज्यादा आते हैं। जैसे हम देखें टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस, बहुत बड़ा टॉपिक है time speed and distance, time speed and distance, train पढ़ो, बोट स्टीम पढ़ो, रेस पढ़ो, मिसलेनियस पढ़ो, तब जाके एक सवाल आता है। लेकिन प्रॉफिट लॉस से दो तीन सवाल आपको देखने को मिलते हैं। कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट कितना बड़ा टॉपिक है, सवाल उससे एक ही आता है। तो प्रॉफिट लॉस ऐसा टॉपिक है, चाहे आपका प्री का पेपर हो चाहे मेंस का पेपर हो, आपको दो से तीन सवाल मेरे दोस्तों इससे देखने को मिलते हैं। ठीक है भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर समझ गया। अगर मैं बात करूं प्रॉफिट लॉस के, तो मैं आपको एक्चुअली पूरे टॉपिक का नाम है प्रॉफिट लॉस एंड डिस्काउंट, लाभ हानि एवं बट्टा। लेकिन मैं खिचड़ी नहीं पकाता, मैं बेस्ट पढ़ाता हूं। आप पिछले स्टूडेंट जो पढ़ चुके उनसे रिव्यू लीजिएगा। जैसा प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट और सीआईएसआई में पढ़ाता हूं, पूरे भारत में कोई नहीं पढ़ाता, पूरे इंडिया में चलेगा। सबसे पहले हम टर्मिनोलॉजी समझते हैं, शब्द, कि प्रॉफिट लॉस में कौन-कौन से शब्द मेरे प्यारे भाई इस्तेमाल होते हैं, कौन-कौन सी टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है। आप बोलोगे जी बिल्कुल सही मेरे सर, आप समझाइए मेरे दोस्त। देखो सुनो प्यारे बच्चों, पहला टर्म है cost price. Cost price, cost price, ठीक है मेरे प्यारे भाई, आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया, कॉस्ट प्राइस। दोस्तों हिंदी में हम लोग इसे कहते हैं क्रिया मूल्य, क्रिया मूल्य, या फिर हम, हम इसको हिंदी में और देसी हिंदी में कहें तो लागत मूल्य, लागत मूल्य भी कह देते हैं मेरे दोस्तों, लागत मूल्य। आजकल एग्जाम में काफी शॉर्ट में इसको बोलता है सीपी। सीपी, जब भी मैं आपसे सीपी बोलूं तो आप समझ जाइएगा क्रिया मूल्य। सीपी क्या होता है? किसी सामान को खरीदने में, किसी भी सामान को खरीदने में आप जितना पैसा खर्च कर देते हो उसे हम उसका कॉस्ट प्राइस बोलते हैं, क्रिया मूल्य बोलते हैं। जैसे आपका मन किया मुझे घर में एक टीवी लगवाना है, आप टीवी लगवाना चाहते हैं, विचार आया टीवी लगवाने का, दुकान पे गए, दुकान पे आपको टीवी मिला एलजी का तीस हजार रुपए का, तीस हजार रुपए का टीवी मिला मेरे दोस्तों।
तो स्टोर से घर तक लाने में हजार रुपए रिक्शे वाले ने किराया ले लिया, हजार रुपए रिक्शे वाले ने किराया ले लिया मेरे दोस्तों। उसके बाद मेरे प्यारे भाई आपने पांच सौ रुपए मेरे दोस्तों जो टीवी घर में फिट करने वाला आया उसको दिया पांच सौ रुपए। उसके बाद आपने पच्चीस सौ रुपए की डिश टीवी लगवाई, तो आपको टीवी का जो खर्चा पड़ गया किसी भी सामान को खरीदने में, जो आप टोटल इन्वेस्टमेंट करते हो, जो कुल आप अपना सामान पैसा झोंकते हो उसे क्रय मूल्य बोलते हैं। तो टीवी खरीदने में, टीवी को देखने के विचार को पूरा करने के लिए आपको चौंतीस हजार रुपए खर्च करने पड़े, तो जो आपका टोटल कॉस्ट प्राइस है वो चौंतीस हजार रुपए आया। इसको बोलते हैं हम कॉस्ट प्राइस, क्रय मूल्य। ये किसी भी सामान को खरीदने में आप जो पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो वो क्रय मूल्य कहा जाता है। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात, हम आपकी समझ गए। नेक्स्ट, जैसे मैंने आपको बढ़िया एग्जांपल से समझाया, क्लियर हुआ? ये पहले टर्म समझते हैं, उसके बाद हम फॉर्मूला समझेंगे ना बच्चों की कंसेप्ट क्या है। उसके बाद आता है बच्चों सेलिंग प्राइस। क्या आता है बच्चों? Selling price. Selling price student Hindi में हम इसको कहते हैं विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य या फिर बिक्री मूल्य, विक्रय मूल्य बच्चों या फिर बिक्री मूल्य। शॉर्ट में इसको कहते हैं बच्चों एसपी। एसपी। आप किसी सामान को मेरे प्यारे भाई बेचते हैं, जब आप किसी सामान को बेचते हैं तो बेचने पर जो धनराशि आपको किसी सामान को बेचने में मिलती है उसी को कहा जाता है सेलिंग प्राइस। हिंदी में लिख लेंगे, किसी सामान को बेचने पर जो पैसा आपकी पॉकेट में आता है उसे उस वस्तु का सेलिंग प्राइस कहते हैं। जैसे चौंतीस हजार रुपए का टीवी पड़ा, आपका दोस्त बोला कि भाई साहब तू नया लगवा ले, ये टीवी मुझे दे दे, तो आपने वो चौंतीस हजार का टीवी अपने दोस्त को चालीस हजार रुपए में बेच दिया। तो टीवी आपने चौंतीस हजार का चालीस हजार रुपए में बेच दिया, तो टीवी आपने जितने प्राइस में बेचा उसे हम कहते हैं सेलिंग प्राइस। दोनों को फर्क समझ में आया, सीपी और एसपी दोनों बातें समझ में आई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, चलेगा। अब सीपी और एसपी पे मेरे दोस्तों तीन बातें यहां पे डिपेंड करती हैं मेरे प्यारे भाई, वो आपको अच्छे से समझना है। तीन केस यहां पे बनते हैं। पहला केस, यदि यदि मेरे प्यारे भाई सेलिंग प्राइस, किसी वस्तु का सेलिंग प्राइस अगर कॉस्ट प्राइस से ज्यादा है, अगर किसी वस्तु का विक्रय मूल्य उसके क्रय मूल्य से ज्यादा है मेरे प्यारे भाई, तो आपको प्रॉफिट होता है, तो आपको लाभ होता है मेरे प्यारे भाई।
अगर मेरे प्यारे भाई वस्तु का विक्रय मूल्य ज्यादा है क्रय मूल्य से तो आपको प्रॉफिट होगा या हिंदी में लाभ होगा। एग्जाम्पल के लिए चौंतीस हजार रुपए का टीवी था और आपने अपने दोस्त को चालीस हजार रुपए में बेच दिया, तो आपको कितना मेरे दोस्तों, चालीस में हजार में से चौंतीस हजार घटाएंगे, आपको छह हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो प्रॉफिट तभी होगा जब सेलिंग प्राइस ज्यादा हो, कॉस्ट प्राइस कम हो। तो प्रॉफिट जो होता है वो selling price minus cost price होता है। ये रुपए में बता रहा हूं मैं, प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करते हो आप रुपए में, selling price minus cost price. तो चालीस हजार मेरे दोस्तों आपने टीवी बेचा, टीवी की कीमत चौंतीस हजार रुपए थी, चालीस हजार में से चौंतीस हजार रुपए आप घटाएंगे तो आपको छह हजार रुपए का प्रॉफिट हो गया। क्लियर? ये बात सभी बच्चों को समझ में आ गई? आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, बहुत बेसिक बात है। सेकंड केस मेरे प्यारे भाई, यदि मेरे प्यारे बच्चों, यदि सेलिंग प्राइस छोटा है कॉस्ट प्राइस से, यदि सेलिंग प्राइस छोटा है कॉस्ट प्राइस बड़ा है, यानी कि सामान आपने जिस दाम में खरीदा उससे कम में बिक रहा है मेरे प्यारे भाई, तो आपको लॉस होगा या फिर नुकसान होगा, लॉस होगा या हानि होगी मेरे दोस्तों, हानि। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। तो आदमी को नुकसान कब होता है? जब सामान सस्ते में बिके, यानी कि विक्रय मूल्य मेरे प्यारे भाई क्रय मूल्य से कम हो, क्रय मूल्य ज्यादा हो। तो जो लॉस होता है मेरे प्यारे भाई वो सीपी माइनस एसपी होता है, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। जैसे एग्जांपल के मेरे दोस्तों, आपने एक टीवी खरीदा, चौंतीस हजार रुपए का आपको टीवी पड़ा, चौंतीस हजार रुपए का, और आपका दोस्त मेरे प्यारे भाई आपसे वो टीवी खरीद के ले गया तीस हजार रुपए में। चौंतीस हजार रुपए का टीवी था, आपने अपने दोस्त को तीस हजार रुपए में दे दिया, तो आपको चार हजार रुपए कम मिले, आपको चार हजार रुपए का नुकसान हो गया, लॉस हो गया मेरे प्यारे भाई। तो आदमी को नुकसान क्या होगा? तब होगा जब सामान विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से कम हो। और लॉस कैसे निकलेगा? सीपी माइनस एसपी। चौंतीस हजार का टीवी तीस हजार में बेचा तो चार हजार रुपए का आपको नुकसान हो गया। समझ में आया? क्लियर? दोनों बात एकदम क्लियर है, बिल्कुल देसी भाषा में मैं आपको समझा रहा हूं। कवलजीत करे सर सेकंड क्लास की चीजें हैं, ये स्किप कर दो। बेटा सेकंड क्लास की चीजें हैं, पर हमारे बालक सेकंड क्लास पढ़े ही नहीं है। सेकंड क्लास पढ़ना और उसमें पास होना फर्क है दोनों में है भाई। लॉस नाम की कोई चीज दुनिया में होती भी है, वो आज पहली बार देख रहे हैं बोर्ड पे लॉस।
तीसरी बात मेरे प्यारे भाई, अगर सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस के बराबर है तो क्या होगा मेरे प्यारे भाई? If selling price cost price के बराबर है, क्लियर, तो आप कहोगे सर अगर सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस के बराबर है इसका मतलब यह है कि आपने सामान जितने रुपए में खरीदा उतने में ही बेच दिया। क्लियर? आप बोलोगे हाँ जी सर, मैं एप्पल का फोन खरीद के लाया एक लाख रुपए का और मैंने आपको एक लाख रुपए का ही बेच दिया, तो इसका मतलब इसमें ना तो कोई प्रॉफिट हुआ ना ही कोई लॉस हुआ, तो इसको हम बोलते हैं no profit no loss condition. तो आगे से मैं आपके सामने जब भी कहूँ कि no profit no loss condition हो रहा है, इसका मतलब जो आपका कॉस्ट प्राइस है वही आपका टोटल सेलिंग प्राइस है। ये बात आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई है। आप बोलोगे हाँ जी सर, ये बड़ी बेसिक सी बातें थी, समझ पाए। आगे चलते हैं बच्चों अब नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ। नेक्स्ट कंसेप्ट क्या है सुनेगा। देखो ये मैंने आपको बताया एक्चुअल रुपए में। आप ये कहने लगो भाई साहब मैं महीने का पांच लाख रुपए प्रॉफिट कमाता हूं, पांच लाख रुपए, ठीक है बच्चों। अगर आप ऐसे किसी को बताने लगोगे तो दूसरे वाले आदमी को एक्चुअल डाटा पता लग जाएगा, वो आपसे चिढ़ने लगेगा, ये साला पांच लाख रुपए प्रॉफिट कमाता है, मैं नहीं कमा पा रहा। तो एक्चुअल रुपए में न जानकारी दे के चीजों को परसेंटेज में बताया जाता है, प्रतिशत में। तो एक नया चलन पैदा हुआ कि प्रॉफिट लॉस रुपए में ना बताकर परसेंटेज में बताया जाए। तो परसेंटेज में प्रॉफिट या लॉस कैसे कैलकुलेट करते हैं वो हम मेरे प्यारे भाई सीखेंगे, ध्यान से समझने की कोशिश करेगा। तो बच्चों ये हुआ प्रॉफिट परसेंटेज, प्रॉफिट परसेंटेज या फिर हिंदी में हम इसको कहते हैं लाभ प्रतिशत, प्रॉफिट परसेंटेज या हिंदी में हम इसको कहते हैं लाभ प्रतिशत। चाहे प्रॉफिट परसेंटेज हो चाहे लॉस परसेंटेज हो, हमेशा सीपी को बेस मान के निकाला जाता है, क्रय मूल्य को बेस मान के निकाला जाता है मेरे प्यारे। मैंने आपको बताया कि परसेंटेज का अपना कोई वजूद नहीं है मेरे प्यारे भाई, जब तक ये ना पता हो कि परसेंटेज किस चीज का निकाल रहे हो। तो चाहे कॉस्ट प्राइस हो, चाहे चाहे प्रॉफिट परसेंटेज हो, चाहे लॉस परसेंटेज हो, हमेशा सीपी को बेस मान के निकाला जाता है। क्लियर? आप बोलोगे हाँ जी सर। तो प्रॉफिट परसेंटेज कैसे कैलकुलेट होगा मेरे प्यारे भाई, ध्यान से सुनेगा। कॉस्ट प्राइस बेस में रहेगा, ऊपर मेरे दोस्तों आप लिखोगे प्रॉफिट कितना हुआ, profit in rupees, profit in rupees, आपको रुपए में कितना प्रॉफिट हुआ मेरे प्यारे भाई, और इनटू हंड्रेड परसेंट। प्रॉफिट को मेरे दोस्तों कॉस्ट प्राइस से भाग करेंगे और मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड परसेंट। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई, कोई भी दिक्कत इसमें नहीं है। बच्चों प्रॉफिट होता क्या है? प्रॉफिट होता है मेरे प्यारे भाई selling price minus cost price. आप बोलोगे हाँ जी सर, एसपी माइनस सीपी होता है प्रॉफिट।
प्रॉफिट हुआ। इसको भाग करेंगे कॉस्ट प्राइस से, परसेंटेज में कितना होगा मेरे प्यारे भाई, इंटू हंड्रेड परसेंट। आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया, ये प्रॉफिट परसेंटेज का मेरे प्यारे भाई कंसेप्ट आ गया। ये फॉर्मूला वॉर्मूला आपको रटने की जरूरत नहीं है, मैं तो आपको रेशियो से सिखाऊंगा। जैसे मैं आपसे कहता हूं मेरे दोस्तों कि आपने एक वस्तु पिछहत्तर सौ रुपए की खरीदी, पिछहत्तर सौ रुपए की आपने एक वस्तु पिछहत्तर सौ रुपए की खरीदी और आपने मेरे प्यारे भाई उस वस्तु को अट्ठानवे सौ रुपए में बेच दिया। कितने में? निन्यानवे सौ रुपए में बेच दिया, निन्यानवे सौ में। तो आपको कितने प्रतिशत का प्रॉफिट हुआ? आपने एक वस्तु पिछहत्तर सौ रुपए की खरीदी और आपने उस वस्तु को निन्यानवे सौ रुपए में बेच दिया, तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ मेरे प्यारे भाई, जवाब दीजिएगा। तो आप ऐसा नहीं कि ये मेरे दोस्तों ये फॉर्मूला लगाने लगो। पिछहत्तर सौ रुपए का सामान है मेरे प्यारे बच्चों, सारा खेल परसेंटेज और रेशियो का है। सीपी कितना है? पिछहत्तर सौ रुपए। आपने पिछहत्तर सौ का सामान निन्यानवे सौ में बेचा तो प्रॉफिट कितना हुआ? चौबीस सौ रुपए का। निन्यानवे सौ में से पिछहत्तर सौ घटाओ, चौबीस सौ रुपए का मेरे प्यारे भाई आपको प्रॉफिट हुआ, ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज का प्रॉफिट हुआ। क्लियर? आप बोलोगे हाँ जी सर। इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो इंटू हंड्रेड परसेंट ये आ गया मेरे दोस्तों। क्लियर है? दो जीरो कैंसल आउट हो गया, पच्चीस चौका सौ, पच्चीस तिया पिछहत्तर और तीन अट्ठे चौबीस, यानी कि आ गया बत्तीस परसेंट। तो आपको बत्तीस प्रतिशत का लाभ हुआ, बत्तीस परसेंट का आपको प्रॉफिट हुआ। ये बात समझ में आ गई? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। लेकिन मेरे प्यारे भाई आपको ऐसे करने की जरूरत नहीं है, ये भी हम करेंगे। अगर आपको प्रॉफिट या लॉस निकालना है तो सीपी से एसपी का रेशियो ले लिया करो। क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य का रेशियो ही प्रॉफिट और लॉस की जानकारी देगा। सीपी से एसपी का रेशियो ले लिया करो। जब रेशियो लोगे दो जीरो से दो जीरो कट जाएगा, ये तीन से कट रहा है मेरे दोस्तों, पच्चीस रेशियो तैतीस। तो सीपी से एसपी का जो रेशियो पच्चीस रेशियो तैतीस है मेरे प्यारे भाई, यानी कि अगर सामान पच्चीस रुपए का है तो तैतीस रुपए में बिका, तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ? आठ रुपए का प्रॉफिट हो गया बच्चों पच्चीस रुपए पर। ये आपका प्रॉफिट आ गया मेरे दोस्तों। एक बटे पच्चीस चार परसेंट होता है, आठ बटे पच्चीस बत्तीस परसेंट होता है, तो थर्टी टू परसेंट प्रॉफिट होगा। तो आपको इस तरीके से सवालों को करना है। अगर आपको प्रॉफिट या लॉस निकालना है तो सीपी से एसपी का रेशियो, पार्टनरशिप अलग है बेटा विवेक, है ना। आपने यहां पर रेशियो ले लिया क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य का, रेशियो आया पच्चीस रेशियो तैतीस, यानी कि अगर किसी वस्तु का क्रय मूल्य पच्चीस है तो आपने तैतीस यूनिट में बेचा तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ आठ का, तैतीस माइनस पच्चीस आठ रुपए का प्रॉफिट हुआ पच्चीस पर। एक बटे पच्चीस चार परसेंट होता है तो आठ बटे पच्चीस आठ गुना करेंगे, आठ चौक बत्तीस परसेंट होगा। समझ में आ गया? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आ गई है। आगे चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट स्टूडेंट, अगर बच्चों आपको लॉस परसेंट निकालना है, लॉस परसेंट, लॉस परसेंट, या फिर हिंदी में मैं कहूं हानि प्रतिशत, अगर मैं आपसे कहूं लॉस परसेंट निकाले, लॉस परसेंट, या फिर हिंदी में कहूं हानि प्रतिशत, तो लॉस परसेंट कैसे निकाला जाता है? सेम यही कंसेप्ट है भाई, जैसे प्रॉफिट है वैसे ही लॉस है। Loss is nothing but negative profit. तो लॉस क्या होगा, चाहे प्रॉफिट परसेंटेज हो चाहे लॉस परसेंटेज हो, हमेशा सीपी को कॉस्ट प्राइस को बेस मान के निकाला जाता है, क्रय मूल्य को मेरे प्यारे भाई। तो लॉस परसेंटेज आपको निकालना है तो पहले आप ये पता करिए कि लॉस कितना हुआ रुपए में, आपको कितने रुपए का लॉस हुआ, उसको भाग करेंगे कॉस्ट प्राइस से और परसेंटेज में मेरे दोस्तों इंटू हंड्रेड परसेंट। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात, एकदम करेक्ट है। और बच्चों आप इस बात को अच्छी तरीके जानते कि लॉस क्या होता है बच्चे, लॉस होता है सीपी माइनस एसपी, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य। इसको भाग करेंगे मेरे दोस्तों सीपी से और परसेंटेज में टू हंड्रेड परसेंट। आप इस बात को अच्छी तरीके से जानते, समझते और पहचानते हैं, मुझे इस बात को बताने की जरूरत नहीं है मेरे प्यारे भाई। क्लियर? ठीक है, चलो अब आगे चलते हैं मेरे प्यारे भाई। मैंने आपको बच्चों मल्टीप्लाइंग फैक्टर समझाया, मल्टीप्लाइंग फैक्टर, ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर परसेंटेज में मैंने आपको समझाया है, इसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल होगा मेरे प्यारे भाई। कंपाउंड है, simple interest, mixture alligation, profit loss में। मैं बच्चों आपसे कहता हूं किसी, किसी सामान को बेचने पर, किसी सामान को बेचने पर मेरे दोस्तों आपको, मैं आपसे कहता हूं किसी सामान को बेचने पर आपको 45% का प्रॉफिट हुआ, 45% का प्रॉफिट हुआ किसी सामान को बेचने पर, 45% प्रॉफिट हुआ, तो इस बात का मतलब क्या है? आप मुझे जरा इस बात का मतलब समझाओ। किसी सामान को बेचने पर आपको 45% प्रॉफिट हुआ, इस बात का मतलब क्या है? देखो बच्चों, 45% प्रॉफिट का मतलब 45% की फ्रैक्शन वैल्यू होती है नौ बटे बीस, पांच परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे बीस होता है मेरे दोस्तों।
तो 45 परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू आएगी नौ बटे बीस। आप बोलोगे जी सर, दो तरीके, देखो दो मतलब है इस बात के। अगर किसी सामान को बेचने से 45 परसेंट प्रॉफिट हुआ है, इस बात का मतलब यह है, देखो हर चीज अपने आप में 100 परसेंट होती है, हर चीज अपने आप में 100 परसेंट होती है। मतलब अगर वस्तु का कॉस्ट प्राइस, देखो डाटा आसान है, अगर डाटा आसान है तो हम परसेंटेज 100 परसेंट मान के सॉल्व करेंगे, डाटा टिपिकल है तो फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके सॉल्व करेंगे। अगर वस्तु का कॉस्ट प्राइस 100 परसेंट है तो सेलिंग प्राइस 145 परसेंट होगा। ये इस बात का मतलब है मेरे प्यारे भाई। आप बोलोगे हां जी सर मैं समझ गया, क्लियर। दूसरी बात मेरे प्यारे भाई, अगर किसी सामान पे आपको 45 परसेंट प्रॉफिट हो रहा है, 45 परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू मेरे दोस्तों होती है नौ बटे बीस, पांच परसेंट एक बटा बीस, पैंतालीस परसेंट नौ बटे बीस। मतलब ये हुआ जो नीचे प्रॉफिट एंड लॉस किसको बेस मान के निकाला जाता है, सीपी को बेस मान के निकाला जाता है। मतलब अगर किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस 20 यूनिट है, अगर किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस 20 यूनिट है तो 20 का 45 परसेंट नौ रुपए होता है, 20 का 45 परसेंट नौ रुपए होता है। अगर किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस 20 यूनिट है तो आपको उस पर 9 यूनिट का प्रॉफिट हुआ है, 20 के सामान पे 9 का प्रॉफिट हुआ है तो सेलिंग प्राइस कितना आएगा मेरे दोस्तों, 29 आएगा, 29 आपका सेलिंग प्राइस होगा। तो सीपी से एसपी का जो रेशियो होगा वो 20 रेशियो 29 होगा। आप बोलोगे हां जी सर बात अच्छी तरीके से समझ में आ गई, एक पैसे का इसमें डाउट नहीं है। मैं अगर आपसे कहता हूं कि किसी सामान को बेचने पर आपको 45 परसेंट प्रॉफिट हुआ, इस बात का बेसिक सा मतलब यह है कि वस्तु का जो सेलिंग प्राइस है, वस्तु का जो सेलिंग प्राइस है उसके कॉस्ट प्राइस से 45 परसेंट ज्यादा है। अगर मैं आपसे कहता हूं किसी सामान पे 45 परसेंट मुनाफा हुआ है किसी सामान को बेचने से, तो इस बात का देसी भाषा में मतलब यह है कि वस्तु का जो सेलिंग प्राइस है उसके कॉस्ट प्राइस से 45 परसेंट ज्यादा है। यानी कि कॉस्ट प्राइस को अगर आप 45 परसेंट बढ़ाओगे तो सेलिंग प्राइस आ जाएगा। किसी संख्या को 45 परसेंट बढ़ाने का मतलब है 100 परसेंट को 45 परसेंट बढ़ाने का मतलब है 145 परसेंट कर देना। यानी कि सेलिंग प्राइस जो है वो कॉस्ट प्राइस का 145 परसेंट है। 145 परसेंट का मतलब होता है एक दशमलव चार पांच, वन पॉइंट फोर फाइव।
ठीक है मेरे प्यारे भाई, यानी कि सेलिंग प्राइस जो है कॉस्ट प्राइस का 1.45 टाइम्स है। ये मतलब हुआ बच्चों इस बात का, यस और नो। इसी को बोलते हैं मल्टीप्लाइंग फैक्टर। यही तो है मल्टीप्लाइंग फैक्टर। आप बोलोगे हाँ जी सर बहुत बढ़िया। जैसे यहां डाटा काफी आसान था तो बच्चों हमने जैसे कॉस्ट प्राइस 100% है, सेलिंग प्राइस 145%। अगर डाटा थोड़ा सा टिपिकल कर दिया जाए, एग्जाम्पल के लिए किसी सामान पे मेरे दोस्तों आपको, किसी सामान को बेचने से मेरे दोस्तों आपको सपोज कितना कर लेते हैं, किसी सामान को बेचने से सपोज आपको 16.66% का लॉस होता है। किसी सामान को बेचने से मेरे प्यारे भी सपोज आपको 16.66% का लॉस होता है मेरे प्यारे भाई। तो भाई 16.66 तो बहुत टिपिकल परसेंटेज है। इसको मेरे दोस्तों यहां हम 100 मान के नहीं बनाएंगे, यहां फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके करेंगे। 16.66% की फ्रैक्शन वैल्यू होते एक बटा छह, एक बटा छह। इसका मतलब यह है कि अगर किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस या क्रय मूल्य 6 है तो 6 का 16.66% 1 होता है, यानी कि आपको उस पर लॉस 1 का हुआ है। क्लियर बात समझ में आई? यानी कि प्यारे बच्चों अगर किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस 6 यूनिट है तो आपको, आपको उस पर 1 का लॉस हुआ है, सेलिंग प्राइस कितना है, 5 यूनिट है। तो सीपी से एसपी का रेशियो छह रेशियो पांच होगा मेरे प्यारे भाई। जिसको ये ना समझ में आए वो लेक्चर बंद कर दो, मैं दोबारा से बिल्कुल नहीं बता सकता आपको। अगर मैं आपसे कहता हूं कि किसी सामान को बेचने पर आपको 16.66% लॉस हुआ, 16.66% या 1/6 लॉस हुआ, इस बात का देसी भाषा मतलब यह है कि वस्तु का जो विक्रय मूल्य है उसके क्रय मूल्य से 16.66% कम है। वस्तु का जो विक्रय मूल्य है उसके क्रय मूल्य से 16.66% कम है। 16.66% की फ्रैक्शन वैल्यू 1/6 है। परसेंटेज में कहूं तो 100% होता है, फ्रैक्शन में कहूं तो 1 होता है मेरे प्यारे भाई। अगर वस्तु का सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से कितना कम है, 1/6 कम है, तो सेलिंग प्राइस जो होगा मेरे दोस्तों कॉस्ट प्राइस का 1 माइनस एक बटे छह गुना होगा, या फिर मेरे दोस्तों सेलिंग प्राइस जो होगा वो कॉस्ट प्राइस का 5/6 गुना होगा। और बच्चों हम इसी को बोलते हैं मल्टीप्लाइंग फैक्टर मेरे प्यारे भाई। क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात समझ में आई अच्छी तरीके से, बहुत बेहतरीन मैंने आपको एग्जाम्पल से समझा, रिवीजन देके मेरे प्यारे भाई। ठीक है दोस्तों, सबसे पहले सीपीएसपी समझा, फिर मैंने आपको तीनों केस समझाए, प्रॉफिट परसेंटेज लॉस परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करना है वो समझाया। फिर मैंने आपको समझाया कि प्रॉफिट परसेंटेज लॉस परसेंटेज को फ्रैक्शन में कैसे डील करोगे, रेशियो का कैसे इस्तेमाल करोगे मेरे प्यारे भाई। सवाल से हम लोग शुरुआत करेंगे मेरे प्यारे भाई और धीरे धीरे करके लेवल बढ़ाएंगे। अब जैसे ये सवाल है 2016 के मेंस का है प्यारे बच्चों, और जो इंपॉर्टेंट है वो उस पर मैं कई वैरायटी आपको लूंगा, कई क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा और जो नॉर्मल क्वेश्चन उस पर एक एक लेंगे। बोला है किसी वस्तु के क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य का रेशियो 216 रेशियो 306, प्रॉफिट परसेंटेज क्या होगा? तो किससे डिवाइड हो रहा है? 18 से। 18 से कट रहा है, 18 कम 18, 18 दूनी 36, 18 कम 18, 12 से 18 सत्ते एक सौ छब्बीस, यानी कि क्रय मूल्य अगर 12 है तो विक्रय मूल्य 17 है, तो आपको प्रॉफिट कितना हुआ? 5 रुपए का प्रॉफिट हुआ 12 रुपए के समान पर। पे एक बटे बारह क्या होता है? एक बटे बारह होता है eight is to one by three percent, ये 5 गुना है, तो 40 सही पांच बटे तीन, 40 समथिंग आएगा, यानी कि 41.66% इस सवाल का आंसर होगा। बड़ा बेसिक सा सवाल बच्चों ये था। खूब ऐसे सवाल परीक्षा में आते हैं मेरे प्यारे भाई। ये देखिएगा, ये 2020 के मेंस का है, है ना, बिल्कुल टाइप बाय टाइप हम सीक्वेंस पे करेंगे जिसमें कुछ नहीं करना, केवल आपको सीपीएसपी का रेशियो दिया है। देखो, एक मेडिकल ट्रांजैक्शन में कॉस्ट प्राइस का जो 17 गुना है वो कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के योग का 8 गुना है। प्रॉफिट एंड लॉस परसेंटेज बताओ। जैसे जैसे सवाल बोले वैसे वैसे करते जाओ। बोला है कॉस्ट प्राइस का जो 17 गुना है वो क्या है? वो कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के योग का सीपी और एसपी के योग के 8 गुने के बराबर है। ये पहली लाइन बोली गई है। प्रॉफिट परसेंटेज आपको बताना है, सुनेगा तो जब ये इधर आएगा सत, ये 8 सीपी 17 माइनस 8 करेंगे 9 सीपी बराबर आ जाएगा मेरे दोस्तों 8 टाइम्स ऑफ सेलिंग प्राइस। तो आर्टिकल के सीपी से एसपी का रेशियो कितना आएगा मेरे दोस्तों? 8 उतर चला जाएगा 8/9, यानी कि आर्टिकल का क्रय मूल्य अगर 8 है तो सेलिंग प्राइस 9 है बच्चों। क्लियर है? यानी कि 8 रुपए का सामान अगर 9 रुपए में आप बेचोगे तो आपको 1 रुपए का प्रॉफिट होगा। कितने पर? 8 पर। 1/8 मतलब आपको 12.5% का प्रॉफिट होगा। तो ये बात सीधी ना बोल के घुमा फिरा के बोली गई। अल्टीमेटली बोलने का मकसद तो यही था ना। आप बोलोगे हाँ जी सर, बड़े बेसिक सवाल पूछता है एग्जामिनर।